आवे पहाड ये दिमारग में तो आन्धी बन कर जोर करो स्वामी का कारज करने को प्रस्तान शीख्रहे शूर करो सेना पती ने शुंब की उसे आग्या को मान मासे लड़ने के लिए तत्षण किया पयान एक नारी पर जय पाने का मन में करके अभिमान चला अब लासे युद्ध मचाने का करके विचार बलवान चला कुछ शर्म ननर मन में लाया अब ला नारी से लड़ने में बच्चा ना तनिक भिशर माया रण में माता से भिड़ने में जिसके चलने से किसी समय देवों का था सब धीर चला एक रमणी पर अपना पारश दिखलाने वेहरण वीर चला पर यह नारी ऐसी वैसी साधारण निबल ना नारी थी बिल्ली तक से डरने वाली सुन्दरी न यह सुकुमारी थी गौरी तेवर हाथों से जो रमणी मन गई सवारी थी वीरता दिखाने वाली वेह भारत की सची नारी थी गुडियों का खेल छोड़ कर यह तलवारों ही से खेली थी सांगे ही इसकी सखिया थी और बरची चारों सहेली थी जितनी एह पूली भाली थी उतनी ही भरीच तुरता थी को मलता थी पर साथ साथ लड़ने की भी आतुरता थी था उन दुरगा देवी में सभी गुडों का मेल सुख दुख हर्ष विशाद सब वे सकती थी छेल ऐसी ही गुणवाली नारी इस समय काम कर सकती है दास्ता देश के लोगों की कम कम से सब हर सकती है दुरगा माता की तरह अगर हम सब की माताएं होवे तो क्यों भारत की संता ने दुख से कातर होकर रोवे दुरगाए होगी तो गुंडे आब रू नहरने पावेंगे उशा की लाले देख देख उल्लू नविचरने पावेंगे क्या शक्ति सियारों में होगी जो सिंधनियों पर वार करें क्या साहस दुष्टों में होगा सतियों पर अर्थ्याचार करें इसलिए अगर अपनी इज़त माताओं तुम्हें बचाना है अपनी भावें गन्याओं को यदि सुख का पथ दिखलाना है तो आओ बाहर निकल पड़ों लेकर तलवारे दुर्गासी पर शीक्र बहादो दुष्टों के शोड़ित की ठारे दुर्गासी निजसेना के साथ में वहसेना पतिवीर पहुचा पर वत राज पर माताजी के तीर देखा उसनी उस परवत पर एक नाले छबी में सनी हुई गौरी से सुन्दर दिखती है गौरी के हाथों बनी हुई माते पर चारुचंद्र का सामंजुल किरीट था सोह रहा जिसकी उच्छवल उतम छबी से भक्तों का मनियती मोह रहा उसके पटवस्ट देख करके बन की श्री निपटल जाती थी बन फूल पहन कर वह कोई बन देवी सी दिखलाती थी थी एक हाथ में गदा और दूझे में खडग चमकता था तीजे में भाला दबाहु आचाथे में शूल दमकता था दानव दूष्टों का उश्ण रुधर पीने की प्रबलियास ही में माता का बाहन सिंधे एक बैठा था वहाँ पास ही में वह कभी भक्ति और श्रधा से माता के चरण चाटता था और कभी याद कर दूष्टों की गुसे से उठ काटता था केहने का यह तात पर रेकी सब माता का ठात निराला था इस ओर शान्ती में सना हुआ उसे ओर वीरता वाला था भक्तों की भय हाँ रिणी मां की ऐसी मूर्ति मंगल कर हो कर सदा कर सुखों की पूर्ति पाकर के जिस मूर्ति को धन्य हुआ हे मवान वही मेत दे जगत का मुह और अक्यान अब तक मां के पास में आए देत कराल तब का कहता हूँ तुम्हें हे राजन सब हाल आया जब वहां धुम्र लोचन में घोसारन गरजन करता अपने उचे हुंकारों से प्रिखवी तल में कमपन करता कब उसे देख कर माता का वाहन वहसत वर थड़ा हुआ जग उठा सिंग जो था अपितक निश्वेश्ट भाब से पड़ा हुआ उसने उची गरदन करके दुष्टों का व्रिंद सकल देखा मानो प्रोधत होकर कोई हो मिग छानों का दल देखा दुष्टों का गर्म गर्म लहू पीने को प्रबल चाव से वह बरसाने वाले बादल सागर जागम धीर भाव से वह फिर उसने जननी को देखा आशा करके जय पाने के मानो मा से आग्या मांगी दुष्टों को मार भगाने के उसका यह भाव देखकर के माता ने उसको दुल राया हाथों से ठपकी दे देकर कुछ शान्त उसे फिर कर पाया शान्त हुआ कुछ देर में जब मा का वहदा से असुर सेन का नाथ तब आया उने के पास अंगार की तरह से करके दोनों ने उसने माता से कहे प्रोधित हो ये बैन सुन्दरी शुम्भ की बातों को जो तूने अभी न माना है उसकी ही सजा सुनाने का मनसुबा मैने ठाना है जा जाने किस बिरते पर यो अभी माने आज तू करती है नारी होकर वीरों किसी किस लिए दून तू भरती है अब काल सहायक हो तो भी मैं तुझे को आज न छोड़ूँगा प्रण तूने जोकर रखा है वेह प्रण बल से मैं तोड़ूँगा चले अगर शोक से चलना है इसमें सम्मान तेरा होगा पर ना पर जोड़ी हर लूँगा जिससे अपमान निरा होगा इससे है योग यही तुझको तू साथ हमारे चली चले क्यों जाने बूझ करके वाला तू भला मौत की गली चले तेरा यह अभिमान सब होगा बेकार क्या अपने अपमान का तुझको नहीं विचार सुनकर यह उन देविने की बैन उचार तुम सब का बल ग्यात है मुझको सभी प्रकार है यह सब मुझको ग्यात की तुम सब कैसी ताकत वाले हो एक अपना से लड़ने वाले तुम मर्द कहाने वाले हो जाने पर भी तयार नहीं प्रण भी मैं कभी न तोड़ोंगे बढ़ गया कदम जिस रस्ते पर अब क्या उससे मुह मोडोंगे यदि भुज मेबल हो तुम मुझको बर जोरी ही ले जाओ तुम या मेरे हाथों से मर कर कुछ का मशुंभ दे आओ तुम सुनकर यह बात धुम्र लोजन माता जी के ऊपर धाया मानों मेगो कांदल कोई परवत के ऊपर मंड राया माता ने उसे देख आते एक उचा सा हमकार किया और उस दानव को उससे समे बस वही जला कर शार किया फिर दानव सेना का उनने प्राणम पुशीख्र सनहार किया जो आया उसका वध करने भवसागर के उस पार किया सेना पति का देख कर यो रण में सनहार मां के वाहन ने किया अपना प्रगट विचार मां अब क्यों व्यर्थ लड़ रही हो जब सेना पत ही नहीं रहा यह कश्ट तुम्हारा करना अब जाता है मुझसे नहीं सहाब यह दात यार लख ये मेरे यह जीफ हमारी भी माता प्यासी थी ऐसी बर्सों से मैं जिसे नहीं कुछ कह पाता अब जब यह अब सर आया है तो मुझे को प्यास बुझाने दो आक्या दो मा इस बच्चे को अपनी कुछ हमस मिटाने दो इन से ना अब तुम लडो माता इन से लडने में अपयश है इन नीच सी आरों की खाती रहे है सिंध तुम्हारा ही बस है करणा करके है दयामई अब इतना मेरा काम करो मुझे को रण करने जाने दो और तब तक तुम विश्राम करो इतना कहकर सिंग वे है पामा का संकेत चला देत की सेन में अतियुत साह समेत जाते ही जाते उसने सब सेना का सत्या नाश किया ब्रग के बच्चों ही साउस ने दैक्यों का शेक्र विनाश किया कितनों ही को नख से पाड़ा कितनों को चीरा दातों से कितनों ही का संहार किया पंजों के तीवर घातों से यो तणप तणप करके उसने एक आग लगा दी सेना में अर जितने दानव थे सब की तिर मात बुला दी सेना में उस सेना के बीच में बचाना कोई वीर पहुचाता ये है हाल जो शुम्भ राजे के तिर वह सिंग शान्त होकर पहुचा जिस ठार देविथी खड़े हुई बच्चे का युथ देख करके वे थी जहां हर्ष से जड़े हुई जाकर पहले माता रखा उसने माता के कदमों पर और फिर से वकसा लोट रहा उन देवी के पदपदमों पर इस ओर हाथ मां का अपने बच्चे का तन सहलाता था उस ओर सिंग भी माता के वे जरण चाटता जाता था जिसने देखा वेह मोह रहा वेह चबी ऐसी मन हारे थी जग जननी दुरगों दीवी को उस शोफा की बलिहा रिखी देह सकता है क्या कोई भी उस समे बढ़ा था जो किसमा सब एक साथ के दो सुर सी जैमा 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 जैमा